नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। RPSC RAS का जो एग्ज़ाम हुआ था 2023 में, उसका पूरा पेपर देख लेते हैं विद आंसर के साथ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहूँगा, जो लोग नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए शुरू करते हैं। देखिए आरएएस की वैकेंसी आ चुकी है, तो हम लोग पूरा पेपर देख लेते हैं, जिसमें पहला क्वेश्चन है, पूर्व पश्चिम कॉरिडोर जोड़ता है, तो किसको किसको जोड़ता है? ऑप्शन थ्री आपका हो जाएगा, सिलचर को पोरबंदर से जोड़ता है। अगला है गलत युग्म का चयन कीजिए, तो ऑप्शन आपका हो जाएगा एक वाला, ये आपका गलत हो जाएगा। बाकी के तीन आपके सही हैं, जैसे कि कटड़ा हो जाएगा दक्षिणी अरावली, और दुर्मयाजी मरयाजी ये हो जाएगा मध्य अरावली, और महोहरपुर ये हो जाएगा उत्तरी अरावली। अगला, निम्नलिखित में से कौन से जिलों का समूह प्राप्त मानसूनी वर्षा की मात्रा के अनुसार अवरोही क्रम में सही ढंग से व्यवस्थित है? तो ऑप्शन एक धौलपुर, राजसमंद और जालौर। अगला है निम्नलिखित में से किन तीन नदियों के संगम को त्रिवेणी कहा जाता है? तो ऑप्शन एक बनास, मैनाल और बेड़च। अगला है भारतीय राज्य वन रिपोर्ट 2021 के अनुसार वनस्पति आवरण के संदर्भ में वन क्षेत्र सोलह हज़ार छः सौ चौवन वर्ग किलोमीटर है, वह राजस्थान के भौगोलिक क्षेत्र का कितना प्रतिशत है? तो ऑप्शन फोर, four point eight seven percent. अगला है भारत में बॉक्साइट और अभ्रक के सर्वाधिक उत्पादक जो राज्य हैं वो कौन से हैं? तो इसका क्या राइट आंसर बनेगा? ऑप्शन थ्री वाला, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट है आपका, चुकंदर पर आधारित प्रथम चीनी उद्योग स्थापित हुआ था, तो ऑप्शन एक श्री गंगानगर में स्थापित हुआ था। अगला है माही बजाज सागर परियोजना का परियोजना एक संयुक्त उद्यम है, तो ऑप्शन टू गुजरात तथा राजस्थान का। अगला निम्नलिखित में से वर्ष 2001 से 11 के मध्य में न्यूनतम दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर वाला जिला जो है वो कौन सा है? तो ऑप्शन टू श्री गंगानगर। अगला राजस्थान में काला खुटा, लीलवानी, नारदिया, तिम्मा मोरी किस खनिज के उत्पादन उत्पादक क्षेत्र हैं? तो ऑप्शन एक मैग्नीज, मैग्नीज का सिंबल होता है एम एन।
अगला है काली सिंध सुपर ताप बिजली स्टेशन अवस्थित है, तो ऑप्शन टू झालावाड़। कौन सा सुमेलित नहीं है? एक में वन्य अभयारण्य है, वन्यजीव अभयारण्य, दूसरे में जिला, और गलत वाला आपको बताना है तो इसका हो जाएगा पहला वाला। बाकी के तीन सही, जैसे कि बस्सी वन्यजीव अभयारण्य ये हो जाएगा चित्तौड़गढ़, रामसागर वन विहार ये हो जाएगा धौलपुर, और सीता माता वन्यजीव अभयारण्य ये हो जाएगा प्रतापगढ़। अगला है माही कंचन तथा आर सी बी नौ सौ ग्यारह संकर किसमें है? तो ऑप्शन थ्री क्रमशः मक्का तथा बाजरे की। अगला है भारत की संविधान सभा के संबंध में निम्नांकित कथनों पर विचार करें, और इसमें आपका कौन सा बताना है कि कौन सा ऑप्शन होगा, तो इसका हो जाएगा दूसरा वाला। एक और दो दोनों सही हैं, तो कथन देख लेते हैं क्या है। पहला कथन है संविधान सभा का अंतिम अधिवेशन 24 जनवरी 1950 को हुआ था, पहला सही है। दूसरा भी सही है। इस अंतिम अधिवेशन में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भारत के राष्ट्रपति पद पर विधिवत निर्वाचित घोषित किए गए। अगला है भारत के संविधान की निम्नांकित में से कौन सी अनुसूची पहले संवैधानिक संशोधन द्वारा संविधान में जोड़ी गई थी? तो ऑप्शन थ्री नबी। अगला है मेनका गांधी बाद 1978 में उच्चतम न्यायालय के फैसले के बाद अनुच्छेद 21 के न्यायिक निर्वाचन के संबंध में त्रुटिपूर्ण कथन को पहचानिए। तो इसका हो जाएगा पहला वाला, पहला आपका गलत हो जाएगा त्रुटिपूर्ण। बाकी के तीन आप देख लेते हैं कि क्या है। दूसरा है कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया संयुक्त राज्य अमेरिका में विद्यमान उचित प्रक्रिया के मोटे तौर पर समानार्थक है। और तीसरा भी सही है, अनुच्छेद 21, 19 व 14 परस्पर अनन्य नहीं है। और चौथा है जीवन का अधिकार में गरिमा के साथ जीने का अधिकार शामिल है। अगला है नथमल जी की हवेली अवस्थित है, तो कहाँ पर अवस्थित है? तो ऑप्शन फोर जैसलमेर में अवस्थित है। अगला राज्यसभा के संबंध में त्रुटिपूर्ण कथन को पहचानिए। त्रुटिपूर्ण मतलब गलत वाला बताना है, तो ऑप्शन एक। तो राज्यसभा के संबंध में दूसरा कथन आपका सही है। क्या है? प्रथम अधिवेशन संशोधन के लिए राज्यसभा का अनुसमर्थन नहीं लिया गया था। और तीसरा भी सही है, वर्तमान में संघ राज्य क्षेत्रों से आठ सदस्य राज्यसभा में निर्वाचित होते हैं। चौथा भी सही है, तीन अवसरों पर राज्यसभा और लोकसभा सभा की बैठक संयुक्त बैठक आयोजित हुई है।
अगला है अविश्वास प्रस्ताव के संबंध में निम्न निम्नांकित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो अविश्वास प्रस्ताव के संबंध में कथन आपका कौन सा गलत है ये बताना है। तो ऑप्शन थ्री वाला पहला सही है। पहला क्या है देख लेते हैं। पहला है पंद्रह अगस्त 2023 तक सत्ताईस अविश्वास प्रस्ताव, नौ विश्वास प्रस्ताव रखे गए हैं। और दूसरा भी सही है, लाल बहादुर शास्त्री ने अपने कार्यकाल के प्रतिवर्ष अधिकतम अविश्वास प्रस्तावों का सामना किया। और चौथा भी सही है, अविश्वास प्रस्ताव केवल लोकसभा में रखा जा सकता है। अब देखिए अगला है निम्नलिखित सूची पी, जिसमें क्या है, निदेशक सिद्धांत को सूची या अनुच्छेद के साथ सुमेलित करना है। तो इसके लिए क्या होगा, ऑप्शन टू वाला दो एक तीन चार मिलान हो जाएगा, दो एक तीन चार मिलान, दो एक तीन चार। पहला है समान न्याय और निःशुल्क कानूनी सहायता, इसका हो जाएगा अनुच्छेद उनतालीस ए। फिर है वी पर्यावरण की सुरक्षा, इसका हो जाएगा अनुच्छेद अड़तालीस ए। काम करने का अधिकार, ये हो जाएगा अनुच्छेद इकतालीस। स्मारकों का संरक्षण अनुच्छेद उनचास। अगला है सूचना का अधिकार अधिनियम की निम्न में से कौन सी धारा केंद्रीय सूचना आयोग के कार्य और शक्तियों से संबंधित नहीं है? तो ऑप्शन फोर बारह। अगला है निम्नांकित में से किस आयोग ने अंतरराज्य परिषद के स्थान अंतर सरकार परिषद स्थापित करने की अनुशंसा की थी? तो ऑप्शन फोर सरकारिया आयोग। अगला निम्नांकित कथनों पर विचार करें। तो इसके लिए देखिए आपका क्या होगा, दूसरा वाला हो जाएगा। दोनों कथन आपके सही हैं। जैसे कि पहला कथन है राजनीति शास्त्रियों द्वारा कही गई कांग्रेस प्रणाली का अठारह सॉरी उन्नीस सौ नवासी के लोकसभा चुनावों के साथ अंत हो गया। और दूसरा भी सही है, उन्नीस सौ नवासी के लोकसभा चुनावों में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस सबसे बड़ी अकेली पार्टी के रूप में उभरी। अगला है निम्नलिखित सूची पी कैग को सूची आर अनुच्छेद के साथ सुमेलित करना है। तो इसके लिए होगा ऑप्शन एक मिलान एक तीन चार दो मिलान हो जाएगा, एक तीन चार दो आपका मिलान हो जाएगा। पहला है कैग की नियुक्ति जो है वो अनुच्छेद एक सौ अड़तालीस के अंतर्गत होगी। और कैग के कर्तव्य और शक्तियाँ किस अनुच्छेद में हैं? तो अनुच्छेद एक सौ उनचास। संघ के खातों का प्रपत्र ये हो जाएगा अनुच्छेद एक सौ पचास। ऑडिट रिपोर्ट ये हो जाएगा अनुच्छेद एक सौ इक्यावन।
अगला है, निम्न में से कौन सा कथन राजस्थान के मुख्यमंत्री के संबंध में सही नहीं है? तो ऑप्शन तीसरा वाला, बरकतुल्ला खां सबसे कम समय तक मुख्यमंत्री रहे, ये सही नहीं है। बाकी के तीन सही हैं, जैसे कि पहला है मोहनलाल सुखाड़िया ने चार बार मुख्यमंत्री पद की शपथ ली, बिल्कुल सही है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है। और 1975 के आपातकाल के समय मुख्यमंत्री हरिदेव जोशी थे। और चौथा है सी एस वेंकटाचारी निर्वाचित मुख्यमंत्री नहीं थे। अगला है, राजस्थान की मंत्रिपरिषद की न्यूनतम सदस्य संख्या क्या हो सकती है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन एक, बारह। अगला है 2022 के राष्ट्रपति के निर्वाचन में राजस्थान विधानसभा के प्रत्येक सदस्य का मत मूल्य था, तो ऑप्शन थ्री एक सौ उनतीस। अगला है संविधान के अनुच्छेद 217(1 के अनुसार राजस्थान उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायमूर्ति से भिन्न किसी न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति किसके परामर्श उपरांत करेगा? तो ऑप्शन टू आपका राइट आंसर हो जाएगा। राजस्थान के राज्यपाल भारत के मुख्य न्यायमूर्ति तथा राजस्थान उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायमूर्ति। अगला है निम्नलिखित में से किसकी सिफारिश पर राजस्थान में राज प्रमुख के पद को समाप्त कर राज्यपाल की व्यवस्था की गई? तो ऑप्शन थ्री राज्य पुनर्गठन आयोग। अगला देख लेते हैं क्वेश्चन, निम्नांकित में से कौन सा एक Rajasthan urban drinking water sewerage and infrastructure corporation limited का हिस्सा नहीं है? तो option three Rajasthan housing board. बाकी के तीन है, जैसे कि पहला है Rajasthan urban infrastructure finance and development corporation limited, फिर है राजस्थान आवास विकास इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड और Rajasthan urban infrastructure development project, ये तीनों हैं आपके। अगला है किस संशोधन अधिनियम द्वारा ग्राम सेवक को ग्राम विकास अधिकारी से प्रतिस्थापित किया गया है? तो आपका हो जाएगा ऑप्शन फोर राजस्थान पंचायती राज संशोधन अधिनियम 2021। अगला देख लेते हैं, राजस्थान लोक सेवा आयोग के संबंध में निम्नांकित कथनों पर विचार करें। तो इसका हो जाएगा दूसरा वाला, पहला और दूसरा दोनों सही है। पहला है आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्य राजस्थान के राज्यपाल द्वारा नियुक्त होते हैं। दूसरा क्या है, आयोग के अध्यक्ष या कोई अन्य सदस्य केवल राष्ट्रपति की आज्ञा से अपने पद से हटाए जा सकते हैं। अगला है तहसीलदार की नियुक्ति होती है, तो ऑप्शन फोर राजस्व मंडल द्वारा होती है।
अगला है 2014 में नरपत मल लोढ़ा की अध्यक्षता में गठित समिति निम्न में से किस विषय से संबंधित है? तो ऑप्शन फोर लोकायुक्त से संबंधित है। अगला है राजस्थान के राज्य निर्वाचन आयोग के संबंध में निम्नांकित कथनों पर विचार करें। तो इसके लिए क्या होगा? ऑप्शन टू वाला, एक और दो दोनों सही हैं। पहला कथन है ये आपका सही है। कथन क्या है? भारत के संविधान के अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस टा के अधीन जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे में इसका गठन किया गया। और दूसरा भी सही है, राज्य निर्वाचन आयुक्त के प्रधानत्व में यह एक सदस्यीय आयोग है। अगला है, अप्रैल 2023 में राज्य सरकार द्वारा राजस्थान राज्य सूचना आयोग की एक पीठ की स्थापना किस शहर में किया जाना स्वीकृत किया गया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री जोधपुर में। अगला है, निम्नांकित में से किस योजना का संबंध इस नारे से है, कोई भूखा ना सोए? तो इसका हो जाएगा option C Annapurna food packet योजना, ये आपका हो जाएगा। ये नारा है अन्नपूर्णा फूड पैकेट योजना से। अगला है, राजस्थान राज्य मानव अधिकार आयोग के संबंध में निम्नांकित कथनों पर विचार करें। तो इसका राइट आंसर बनेगा ऑप्शन थ्री, केवल दो सही है, पहला गलत है तो दूसरा क्या है? दूसरा आपका सही है। यह क्या है? वर्तमान में न्यायमूर्ति गोपाल कृष्ण व्यास इसके अध्यक्ष हैं। अगला है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा समीकरण सकल राजकोषीय घाटे के सूत्र को दर्शाता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन फोर। क्या है? सकल राजकोषीय घाटा बराबर शुद्ध घरेलू उधार प्लस आरबीआई से उधार प्लस विदेशी उधार। अगला है, निम्नांकित में से कौन सी वस्तु लोक वस्तु या कह सकते हैं पब्लिक गुण नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री कारें। बाकी के तीन सरकारी प्रशासन, राष्ट्रीय सुरक्षा और सड़कें। अगला, मुद्रास्फीति के संदर्भ में निम्न कथनों पर ध्यान दीजिए। कथन ए और कथन बी है, और इन कथनों में आपका सही वाला बताना है या गलत वाले बताने हैं। तो ऑप्शन टू आपका राइट आंसर हो जाएगा। कथन ए और बी दोनों सही हैं। तो कथन देख लेते हैं मुद्रास्फीति के संदर्भ में पहला कथन सही है। पहला क्या है? हेडलाइन मुद्रास्फीति उपभोक्ता मूल्य सूचकांक में परिवर्तन की दर को संदर्भित करती है, जो एक विशिष्ट परिवार द्वारा उपभोग की जाने वाली वस्तुओं और सेवाओं की एक मानक टोकरी की औसत कीमत का माप है। और कथन बी भी सही है मुद्रास्फीति के संदर्भ में। कोर मुद्रास्फीति उपभोक्ता मूल्य सूचकांक से अस्थिर मूल्य वाली कुछ वस्तुओं जैसे खाद्य और ईंधन को बाहर करने के बाद औसत उपभोक्ता कीमतों में बदलाव को मापती है।
अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो इसके लिए राइट आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन फोर, केवल एक सही है। पहला वाला सही है, दूसरा वाला गलत है। पहला क्या है? यह शहरी इलाकों में निवास करने वाले परिवारों को 125 दिवसों के प्रतिवर्ष रोजगार की गारंटी देता है या देती है। अगला है, निम्न में से कौन सा उपाय चयनात्मक साख नियंत्रण के संबंध में सही विकल्प नहीं है? तो इसका हो जाएगा दूसरा वाला। बाकी के तीन सही हैं। उधार सीमा, मार्जिन में परिवर्तन, साख राशनिंग, नैतिक दबाव। ओके, तीनों सही हैं आपके ये। अगला है, औषधि क्षेत्र के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो ऑप्शन एक, औषधि क्षेत्र के संबंध में दूसरा कथन आपका सही है, तीसरा भी सही है और चौथा भी सही है। क्या है कथन? दूसरा कथन है, भारत वैश्विक स्तर पर जेनेरिक दवाओं का सबसे बड़ा प्रदाता है। और तीसरा है, औषधीय उत्पादों के उत्पादन में मूल्य के हिसाब से भारत दुनिया में चौदहवें स्थान पर है। और चौथा है, औषधीय उत्पादन उत्पादों के उत्पादन में मात्रा के आधार पर भारत दुनिया में तीसरे स्थान पर है। अगला है, वैश्विक खुशहाली सूचकांक 2023 में भारत किस क्रम पर है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन थ्री, 126। अगला, ऑटोमोबाइल क्षेत्र के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो गलत वाला बताना, तो पहला आपका गलत हो जाएगा। इसमें तीनों नीचे जो दिए हैं वो सही हैं। जो दूसरा क्या है, यह क्षेत्र भारत के सकल घरेलू उत्पाद में 7.1% योगदान देता है, ये आपका सही है। और तीसरा है, वर्ष 2021 में भारत यात्री कारों का दुनिया का चौथे चौथा सबसे बड़ा निर्माता था। और चौथा भी सही है, वर्ष 2021 में भारत दो पहिया और तीन पहिया वाहनों का दुनिया में सबसे बड़ा निर्माता था। अगला है, निम्नांकित में से कौन राजकोषीय नीति का उपकरण नहीं है? तो ऑप्शन टू, बाकी के तीन है, सार्वजनिक व्यय, हीनार्थ प्रबंध और करारोपण। अगला है, वर्ष 2022-23 के अग्रिम अनुमानों के अनुसार सांकेतिक अथवा प्रचलित मूल्यों पर भारत के सकल घरेलू उत्पाद में कितना प्रतिशत भाग राजस्थान के सकल राज्य घरेलू उत्पाद के होने का अनुमान है? तो ऑप्शन टू 5.18%। अगला है, राजस्थान में अटल भूजल योजना के लिए निम्न में से कौन सा कथन सही है? नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर का चयन करना है। तो ऑप्शन टू आपका राइट आंसर हो जाएगा, केवल बी वाला। बी वाला आपका सही है, जो इस योजना का फोकस भूजल प्रबंधन में सुधार करना और इसके गिरते स्तर को रोकना है।
अगला है राजस्थान की मुख्यमंत्री लघु उद्योग प्रोत्साहन योजना के बारे में निम्न में से कौन सा तथ्य सही नहीं है? तो पहला वाला सही नहीं है, बाकी क्या सही है, जैसे कि दूसरा है, इस योजना में लघु क्षेत्र के उद्यमियों को 10 करोड़ तक के ऋणों पर 5% का ब्याज अनुमान दिया जा रहा है। और तीसरा भी सही है, इस योजना में लघु क्षेत्र के उद्यमियों को 5 करोड़ तक के ऋणों पर 6% का ब्याज अनुदान दिया जा रहा है। और चौथा भी सही है, इस योजना में लघु क्षेत्र के उद्यमियों को 25 लाख तक के ऋणों पर 8% का ब्याज अनुदान दिया जा रहा है। नेक्स्ट है, वर्ष 2022-23 में राजस्थान के सेवा क्षेत्र के प्रचलित मूल्यों पर सकल राज्य मूल्य वर्धन जीएसबीए में किस उपक्षेत्र का योगदान सर्वाधिक रहा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका क्या बनेगा? ऑप्शन टू, व्यापार, होटल एवं जलपान गृह। अगला है, गत वर्ष की तुलना में वर्ष 2022-23 में राजस्थान के सकल राज्य मूल्य वर्धन जीएसबीए स्थिर 2011-12 बुनियादी मूल्यों पर में किस क्षेत्र के योगदान में सर्वाधिक वृद्धि होने का अनुमान है? तो ऑप्शन टू, सेवा क्षेत्र। अगला है, राजस्थान राज्य राजमार्ग विकास कार्यक्रम दो परियोजना के अंतर्गत 801 किलोमीटर लंबाई के 11 राजमार्गों का उन्नयन किस एजेंसी द्वारा वित्त पोषित है? तो ऑप्शन थ्री, विश्व बैंक, वर्ल्ड बैंक। अगला, राजस्थान में किस एजेंसी को पीएम कुसुम योजना कंपोनेंट ए के क्रियान्वयन के लिए जिम्मेदारी दी गई है, जिसमें 0.5 मेगावाट से 2 मेगावाट क्षमता तक के सौर ऊर्जा संयंत्र स्थापित किए जाने हैं? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन टू, राजस्थान अक्षय ऊर्जा निगम लिमिटेड। अगला, राजस्थान में ऊर्जा संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो ऑप्शन एक, चौदह दिसंबर को मनाया जाता है। अगला, राजस्थान सरकार ने राजस्थान राजकोषीय उत्तरदायित्व और बजट प्रबंधन अधिनियम को किस वर्ष में अधिनियमित किया? तो ऑप्शन टू, वर्ष 2005। अगला है, निम्न में से किस योजना का मुख्य उद्देश्य गर्भवती एवं धात्री महिलाओं तथा उनके नन्हे शिशुओं जीरो से छः माह के स्वास्थ्य एवं पोषण की स्थिति में सुधार करने के लिए गर्भावस्था सुरक्षित प्रसव और आगे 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 आपका दिया गया है, इसमें किसको बढ़ावा देना है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन थ्री, मिशन वात्सल्य योजना। अगला है, निम्नांकित में से कौन सा विकल्प इंदिरा महिला शक्ति उड़ान योजना का एक प्रमुख उद्देश्य बताता है?
तो ऑप्शन टू, मासिक धर्म स्वास्थ्य एवं स्वच्छता प्रबंधन के बारे में जागरूकता पैदा करना। अगला है, निकट दृष्टि दोष एवं दूर दृष्टि दोष को ठीक किया जा सकता है क्रमशः। तो ऑप्शन थ्री, अवतल एवं उत्तल लेंस के द्वारा। अगला, निम्नलिखित में से कौन सी योजना ग्रामीण क्षेत्रों को सामाजिक, आर्थिक और भौतिक रूप से टिकाऊ क्षेत्र बनाने का प्रयास है? तो ऑप्शन एक, श्यामा प्रसाद मुखर्जी रूर्बन मिशन। अगला है, डिजिटल जानकारी के लिए माप की निम्नलिखित इकाइयों को सही क्रम में व्यवस्थित करें। सबसे पहले सबसे छोटी इकाई से शुरू करके सबसे बड़ी इकाई तक जाएं। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन टू, पहले बिट होता है, फिर बाइट, फिर ए वाला किलोबाइट, फिर आपका सी मेगाबाइट, फिर आपका ई गीगाबाइट, फिर टेराबाइट। अगला है, तेईस अगस्त 2023 के एलसीए हल्के लड़ाकू विमान तेजस से अस्त्र मिसाइल को सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया, यह मिसाइल है। तो ऑप्शन टू, दृश्य सीमा से परे हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइल। अगला, श्री हरिकोटा से अप्रैल दो अप्रैल तेईस में उपग्रह टेलियोस टू, तो टेलियोस टू तथा ल्यूमलाइट फोर को प्रमोचित जिस लॉन्चर से किया गया है वह है। तो ऑप्शन थ्री आपका राइट आंसर हो जाएगा P S L V C fifty five. अगला है, यदि किसी पदार्थ की एक बीमा को नैनो रेंज तक घटा दिया गया हो जबकि दो अन्य दो बीमाएं वहीं बनी रहती हैं तो प्राप्त संरचना क्या कहलाती है? तो ऑप्शन टू आपका राइट आंसर हो जाएगा क्वांटम बैल। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा फाइल प्रारूप वीडियो फाइल प्रारूप नहीं है? तो ऑप्शन एक डॉट एम पी थ्री, बाकी के तीन हैं M P four A B I और एम ओ बी डॉट। अगला, प्रोटीन के संदर्भ में गलत कथन को चुनिए। तो ऑप्शन थ्री, बाकी के तीन सही हैं, जैसे कि हम प्रोटीन जंतु तथा पादप दोनों स्रोतों से प्राप्त करते हैं। दूसरा है, प्रोटीन अमीनो अम्ल से बने होते हैं। चौथा भी सही है, प्रोटीन हमारे शरीर के रचक खंड बिल्डिंग ब्लॉक कहलाते हैं। अगला है ब्लड ग्रुप, रक्त समूह ओ वाले व्यक्ति की लाल रक्त कोशिकाओं में निहित समूहजन या एग्लूटिनोजन है। तो ऑप्शन थ्री, ना तो ए और ना ही बी। अगला, निम्न रोगों में से कौन सा रोग जीवाणुओं रोग नहीं है? तो ऑप्शन फोर डेंगू, बाकी के तीन है डिप्थीरिया, प्लेग, न्यूमोनिया।
अगला है प्लाज्मोडियम की प्रजाति जो घातक मलेरिया का कारण बनती है। तो ऑप्शन टू फाल्सीपेरस पेरम। अगला N T U N T U मापने की इकाई क्या है? तो ऑप्शन फोर जल की अबिलता या टर्बिडिटी टर्बिडिटी। अगला निम्नलिखित में से कौन प्रदूषित जगत में नहीं उगता? तो ऑप्शन थ्री लाइकेन। अगला राजीव गांधी जैव प्रौद्योगिकी केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो तिरुअनंतपुरम में स्थित है। अगला है पृथ्वी के वायुमंडल में मौजूद कुल ऑक्सीजन का अमेजन वन में प्रकाश संश्लेषण के द्वारा अनुमानित उत्पादन है। तो ऑप्शन फोर बीस प्रतिशत। अगला राष्ट्रीय उष्ण अनुसंधान केंद्र स्थित है। तो ऑप्शन थ्री बीकानेर। इनमें से कौन सा समूह मिलेट्रस श्री अन्य फसलों का है? तो ऑप्शन फोर ज्वार, कोदो, कांगनी, रागी। अगला है निम्न में से किस कंपनी की स्थापना राजस्थान सरकार द्वारा 21वीं शताब्दी में सूचना प्रौद्योगिकी IT कौशल को विकसित करने के उद्देश्य से की गई है? तो option three Rajasthan knowledge corporation limited. अगला राजस्थान विधानसभा द्वारा 2023 में पारित एक विधेयक द्वारा दूसरा राजस्थान पशु चिकित्सा और पशु विज्ञान विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो जोबनेर में। अगला इनमें से कौन सा प्राकृतिक संसाधन गैर नवीकरणीय संसाधन माना जाता है? तो जीवाश्म ईंधन। अगला है राजस्थान के वन, पर्यावरण तथा जलवायु परिवर्तन विभाग द्वारा हाल ही में जारी की गई एक अधिसूचना के अनुसार राज्य में कितने वेटलैंड हैं? इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका जो बनेगा वो बन जाएगा ऑप्शन टू चौवालीस। अगला है राजस्थान में artificial intelligence of things innovation hub की स्थापना कहाँ की जाएगी? तो ऑप्शन थ्री जोधपुर में की जाएगी। अगला है राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण ने राजस्थान में पांचवें बाघ अभयारण्य का दर्जा निम्न में से किस अभयारण्य को प्रदान किया है? तो ऑप्शन थ्री धौलपुर करौली अभयारण्य। अगला हाल ही में भारत के थ्री डी प्रिंटेड डाकघर का उद्घाटन निम्न में से किस शहर में किया गया है? तो ऑप्शन एक बेंगलुरु। अगला देख लेते हैं, हाल ही में निम्न में से किस संस्था ने केंद्रीकृत web portal U G D A M launch किया? तो ऑप्शन फोर भारतीय रिजर्व बैंक।
निम्नलिखित कथनों को ध्यानपूर्वक पढ़ना है और कौन सा विकल्प आपका सही है वो बताना है। तो ऑप्शन एक, दोनों कथन आपके सही हैं, जिसमें पहला कथन है टाइम पत्रिका के अनुसार एम एस राजामौली को 2023 के शीर्ष पायनियर्स में नामित किया गया है और शाहरुख खान को 2023 के शीर्ष आइकन में शामिल किया गया है। और दूसरा कथन भी सही है, टाइम पत्रिका की 100 सबसे प्रभावशाली लोगों की सूची को छह प्रमुख श्रेणियों में विभाजित किया गया, leader, titan, pioneer, artist, icon और इनोवेटर। अगला है संयुक्त राष्ट्र महासभा ने अपने अठहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष के रूप में सेवा देने के लिए हाल ही में डेनिस फ्रांसिस को चुना है। वह निम्न में से किस देश से हैं? तो ऑप्शन फोर त्रिनी सॉरी त्रिनिडाड और टोबैगो। अगला है जुलाई 2023 में सीकर राजस्थान में भारत के प्रधानमंत्री ने यूरिया की एक नई किस्म को लॉन्च किया। यूरिया की इस नई किस्म का क्या नाम है? तो ऑप्शन टू यूरिया गोल्ड। अगला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के व्यवहारिक उपयोगों की पहचान के लिए A R sorry A I for good global summit 2023 हाल ही में किस देश में आयोजित हुई? तो ऑप्शन एक स्विट्जरलैंड। अगला है निम्नलिखित में से किस व्यक्तित्व को राजस्थानी भाषा के साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार 2023 के लिए नामित किया गया है? तो ऑप्शन एक देवीलाल महिया। अगला है भारत के पहले खुले संग्रहालय शहीदी पार्क का हाल ही में किस शहर में उद्घाटन किया गया है? तो ऑप्शन थ्री दिल्ली। अगला है हाल ही में इक्वा इक्वाडोर वासियों ने अमेजन के निम्न में से किस जैव विविधता वाले क्षेत्र में जनमत संग्रह द्वारा तेल की ड्रिलिंग को अस्वीकार कर एक ऐतिहासिक निर्णय लिया? तो ऑप्शन थ्री यासुनी राष्ट्रीय उद्यान। अगला है मेरी गांव मेरी धरोहर किस मंत्रालय से संबंधित है? ऑप्शन टू केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय। अगला राष्ट्रमंडल संसदीय संघ का भारत क्षेत्र का नौवां सम्मेलन निम्न में से किस शहर में आयोजित किया गया था? ऑप्शन टू उदयपुर। अगला है F I S U world university games 2023 की पदक तालिका में भारत ने कौन सा स्थान प्राप्त किया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन एक सातवां। अगला है 12 अगस्त 2023 को भारत ने हॉकी की चौथी एशियन चैंपियनशिप ट्रॉफी में मलेशिया को अंतिम मैच में हराया। यह मैच किस स्टेडियम में खेला गया था? तो ऑप्शन एक मेयर राधा कृष्णन स्टेडियम में खेला गया था। अगला है राजेश्वरी कुमारी, जिन्होंने बाकू अजरबैजान में आयोजित विश्व चैंपियनशिप में पांचवा स्थान प्राप्त कर पेरिस ओलंपिक हेतु पात्रता प्राप्त की है।
उनका संबंध किस खेल से है? तो ऑप्शन एक निशानेबाजी से है। अगला है, भारत के कमलजीत ने 24 जुलाई 2023 को ISSF junior shooting world championship 2023 में पुरुषों की व्यक्तिगत 50 मीटर पिस्टल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता। ये स्पर्धा निम्न में से किस देश में आयोजित की गई थी? तो ऑप्शन फोर दक्षिण कोरिया। अगला, हाल ही में भारत की सीए भवानी देवी ने एशियन फेंसिंग चैंपियनशिप में चैंपियनशिप में एक कांस्य पदक जीता है। वे सेमीफाइनल में किस देश के खिलाड़ी से हारी? तो ऑप्शन थ्री उज्बेकिस्तान। अगला, किस भारतीय संस्था को गांधी शांति पुरस्कार 2021 हेतु चयनित किया गया? तो ऑप्शन है गीता प्रेस गोरखपुर। अगला है, निम्नलिखित किस प्राचीन स्थल के उत्खनन में मालव जनपद की लौह सामग्री के विशाल संग्रह की जानकारी प्राप्त हुई है? तो रैड टोंक। अगला है, अजमेर का पराक्रमी चौहान शासक जिसने दिल्ली पर विजय प्राप्त कर उसे अपने साम्राज्य में शामिल कर लिया था, वह था। ऑप्शन एक विग्रह राज चतुर्थ। अरब यात्री सुलेमान ने किस प्रतिहार राजा के शासनकाल में भारत की यात्रा की? तो ऑप्शन थ्री बत्सराज। कन्हैयालाल मित्तल, मांगीलाल बाखिया और मकबूल आलम निम्नलिखित किस प्रजामंडल आंदोलन से संबद्ध थे? झालावाड़ राज्य प्रजामंडल। अगला है, मत्स्य संघ का बृहत राजस्थान में विलय कब हुआ? पंद्रह मई उन्नीस सौ उनचास। अगला, एक ही आंदोलन प्रारंभ करने के पहले मोतीलाल तेजावत किस राजपूत ठिकाने में कामदार के पद पर कार्यरत थे? तो झाड़ोल। अगला है, झाड़ोल उदयपुर, कुराडा नागौर और साबड़िया बीकानेर में क्या समानता है? तो ऑप्शन फोर ताम्र उपकरणों के भंडार। अगला है, प्रसिद्ध चित्रकार मोहम्मद शाह जयपुर के किस राज महाराजा का दरबारी चित्रकार था? तो सवाई जयसिंह। अगला है, राजस्थान में किस संप्रदाय के पुरुषों द्वारा अग्री नृत्य किया जाता है? तो ऑप्शन थ्री जसनाथी सिद्ध। अगला है, कुबलय माला नामक कथा संग्रह में कितनी देसी भाषाओं के नाम का उल्लेख हुआ है? तो ऑप्शन एक अठारह। अगला है, अचलदास खींची री बचनिका के लेखक हैं। तो ऑप्शन फोर चारण शिवदास।
निम्न में से कौन सा युग्म गलत मेलित है? तो ऑप्शन टू, बाकी के तीन सही, जैसे कि रामदेव जी रामदेवरा, तेजा जी खडनाल, पाबू जी कोलू। अगला है चंद्रभागा मेला प्रतिवर्ष कार्तिक मास में कहाँ आयोजित होता है? तो ऑप्शन फोर झालरा पाटन। अगला, निम्न में से कौन सा राजस्थान का दुर्ग गिरी दुर्ग नहीं है? तो ऑप्शन एक गागरोन का दुर्ग, बाकी के तीन है जैसे कि जालौर का दुर्ग, चित्तौड़गढ़ और सिवाड़ा का दुर्ग। अगला है निम्नलिखित में से किसके द्वारा सुरकोटडा नामक हड़प्पा संस्कृति के स्थल की खोज की गई थी? तो ऑप्शन फोर जग जगतपति जोशी। अगला है चंद्रगुप्त द्वितीय ने अपनी पुत्री प्रभावती का विवाह किस राजवंश में कर अपनी स्थिति को सुदृढ़ बनाया? तो ऑप्शन थ्री वाकाटक वंश। अगला है भरहुत का स्तूप किस राजवंश की कला का सुंदर उदाहरण है? तो शुंगकालीन स्थापत्य। ललित विग्रह राज नाटक की रचना किसने की? सोमदेव। कृष्णदेव राय द्वारा निम्नलिखित किस कवि को आंध्र कविता पितामह की उपाधि दी गई थी? तो अल्लसानी पेड्रडना। अकबर द्वारा फतेहपुर सीकरी में निर्मित किस इमारत में बौद्ध स्थापत्य कला का अनुसरण किया गया था? तो ऑप्शन थ्री पंचमहल। राजस्थान राज्य का प्रथम राज प्रमुख किसे नियुक्त किया गया? तो ऑप्शन थ्री महाराजा सवाई मानसिंह द्वितीय जयपुर। अगला है गोपाल कृष्ण गोखले ने Bharat Sevak Samaj servants of India society की स्थापना किस वर्ष में की थी? तो ऑप्शन फोर 1905 ईस्वी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का सितंबर 1920 में कलकत्ता में जो विशेष अधिवेशन आयोजित किया गया था और जिसमें असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव पारित किया गया, उसके अध्यक्ष कौन थे? तो ऑप्शन थ्री लाला लाजपत राय। अगला अगस्त उन्नीस सौ तिरपन में भारत सरकार द्वारा गठित किए गए राज्य पुनर्गठन आयोग के निम्नलिखित में से कौन सदस्य थे? नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन करना है। ऑप्शन थ्री दो तीन चार जस्टिस फजल अली थे, के एम पन्नीकर थे और हृदयनाथ कुंजरू थे। अगला एल्ब नदी और राइन नदी किस सागर में अपना जल गिराती है? तो उत्तरी सागर में। अगला निम्न में से किस सूफी संप्रदाय का प्रसार मुख्यतः सिंध, मुल्तान और पंजाब तक सीमित था? तो सुहरावर्दी।
निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में मरुस्थलीकरण का समस्या न्यूनतम है? तो यूरोप महाद्वीप। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए कूट के माध्यम से। तो इसका हो जाएगा तीसरा वाला, ए सी डी सही है, ए सी और डी, और बी वाला गलत हो जाएगा। ए क्या है? कश्मीर हिमालय करेवा निर्माण के लिए प्रसिद्ध है। और सी है नामचा बरवा पर्वत शिखर अरुणाचल प्रदेश हिमालय में स्थित है। और फूलों की घाटी हिमाचल और उत्तराखंड हिमालय में स्थित है। भारत के कौन से क्षेत्र उत्तरी पूर्वी मानसून से वर्षा प्राप्त करते हैं? ऑप्शन टू तमिलनाडु तट, दक्षिणी आंध्र प्रदेश और दक्षिणी पूर्व कर्नाटक, दक्षिण पूर्व कर्नाटक। कौन सा सुमेलित नहीं है? तो ऑप्शन फोर, बाकी के तीन हैं, जैसे कि भीमताल झील और राज्य में स्थित उत्तराखंड, पुलिकट झील तमिलनाडु, लोकटक झील मणिपुर। और आज का लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा संयुक्त राज्य अमेरिका का औद्योगिक प्रदेश नहीं है? तो ऑप्शन थ्री मिडलैंड्स प्रदेश। तो गाइस आज के इस वीडियो वीडियो में इतना ही। Thank you, धन्यवाद।